Hi beautiful angels welcome to Divine Family Radhe Radhe, जय श्री कृष्णा। I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे और स्वस्थ होंगे। मेरा नाम है रेनू और मैं लेके आई हूँ आप लोगों के लिए एक नई sand reading sand reading start करने से पहले मैं अनाउंस करना चाहती हूँ मेरा अपकमिंग शेडो सेल्फ जो वर्कशॉप है, वो सेकेंड राउंड स्टार्ट हो रहा है चार दिसंबर से, जिसमें आप फिफ्टी एक्टिविटीज़ के साथ, पाँच, पचास दिनों तक पचास एक्टिविटी के साथ काम करने वाले हो, इनर वर्क करने वाले हो, बहुत ही इंटरेस्टिंग एक्टिविटीज़ हैं, बहुत ही यूज़फुल और इंटरेस्टिंग एक्टिविटीज़ हैं। तो अगर आप इनर वर्क करना चाहते हैं, इस साल को ख़त्म होने से पहले इस वर्कशॉप को ज्वाइन करना चाहते हैं और अपनी ब्लेसिंग्स और अबंडेंस, अपने अपनी डार्क साइड को समझना चाहते हैं ताकि आप अपनी ब्लेसिंग्स और अबंडेंस को क्लेम कर सकें। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरी टीम को कांटेक्ट कर सकते हैं, ये नंबर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग को। आज की जो sandreading है उसका नाम है, ये होने वाली है अर्जेंट मैसेजेस फ्रॉम काली माँ। तो काली माँ से कौन से अर्जेंट मैसेजेस आपकी तरफ आ रहे हैं, क्या बताना चाहती हैं काली माँ आपको, तो वो हम लोग जानने वाले हैं यहाँ पर, ठीक है। और अगर मुझे एंड में मैसेज मिला तो हम लोग काली माँ के डेक से कुछ मैसेजेस को भी यहाँ पर रिसीव करेंगे, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग को। आप बहुत सुंदर लगने वाले हो और बहुत सुंदर लग भी रहे हो। यहाँ पर ये पहला ही मैसेज है, divine love, self love, self care, अपने आप को प्रायोरिटाइज करना, इस तरह की एनर्जीज में आप करंटली हो सकते हो। स्टेबिलिटी से रिलेटेड कुछ आपकी तरफ आ रहा है, ये वो है जो आप शायद मैनिफेस्ट करने की कोशिश कर रहे हो। तो कुछ लोग स्टेबिलिटी अपने रिलेशनशिप में, अपने फाइनेंसेस, अपनी ग्रोथ में, अपनी सक्सेस में, अपनी प्रोग्रेस में, फाइनेंसेस में, जहाँ पर भी आप इस स्टेबिलिटी को मैनिफेस्ट कर रहे हो, आ, शायद वहाँ पर ये स्टेबिलिटी आपके लिए धीरे-धीरे आपकी लाइफ में आ रही है।
रूट चक्रा आपका हील हो रहा है तो रूट चक्रा अगर आपका इम्बैलेंस हुआ हुआ था पास्ट में तो वो बैलेंस में आ रहा है। जिस वजह से आप स्ट्रॉन्ग स्टेबल डिटर्मिन्ड फील करोगे आगे बढ़ने के लिए, कुछ एक्शन को लेने के लिए आप फील करोगे सेफ़ फील करोगे स्टेबल फील करोगे अपनी ही दुनिया में जो भी आप कर रहे हो। और स्ट्रेस और चिंता यहाँ पर मुझे कम लग रही है। तो ये कुछ एनर्जीज हैं। अगेन ये जर्नल कलेक्टिव रीडिंग होती है। हो सकता है कि आपके साथ सारे मैसेजेस रेजोनेट करें या कुछ मैसेजेस यहाँ पर रेजोनेट करें। तो स्टार्ट करते हैं अब अर्जेंट मैसेजेस फ्रॉम काली माँ। काली माँ की तरफ़ से अर्जेंट मैसेजेस क्या हैं आपके लिए तो वो देख लेते हैं यहाँ पर। तो देख लेते हैं काली माँ की तरफ़ से आप लोगों के लिए क्या अर्जेंट मैसेजेस हैं। सबसे पहले मुझे यहाँ पर मैसेज मिल रहा है कि अगर किसी लाइफ के आपके किसी हिस्सा में इनजस्टिस हुई है तो काली माँ वो देखने वाली हैं, ठीक है कि आ, वो आपको जस्टिस मिले। तो धीरे धीरे आपकी लाइफ में जस्टिस आ रही है, बैलेंस आ रहा है। वो हर लाइफ के हर हिस्से में हो सकता है कि आपको बैलेंस देखने को मिले, चीज़ें बैलेंस हो रही हैं, जहाँ पर भी इम्बैलेंस हुई हुई हैं वो बैलेंस में आ रही हैं, या फिर आ, ये लाइफ के एक पर्टिकुलर हिस्से में हो सकता है जहाँ पर आपको लगा कि आपके साथ बहुत ज़्यादा इनजस्टिस हुई है, ठीक है, तो वहाँ पर आपको जस्टिस मिलने जा रही है। ये आपके प्यार के लिए, आपके फाइनेंसेस, किसी भी चीज़ के लिए हो सकती है। यहाँ पर आपको करना क्या है, यहाँ पर काली माँ का मैसेज ये है कि आपको सिर्फ ट्रुथ के साथ खड़े रहना है, ठीक है, सच के साथ रहना है, डगमगाना नहीं है, स्ट्रॉन्ग रहना है, स्टेबल रहना है, ठीक है। किसी और के बताने पर आपको डिसीज़न नहीं लेना है अपनी लाइफ के लिए, ठीक है, कि कोई और कहे आपको कि ये काम कर लीजिए और आप कुछ और करना चाहते हो ताकि आपको बाद में रिग्रेट हो, बाद में आपको पछतावा हो, तो कुछ भी इस तरह से आपको नहीं करना है। आपको अपनी समझ के हिसाब से, अपनी इंट्यूशन के हिसाब से फैसला लेना है।
यहाँ पर एक तो आपको प्रोटेक्शन मिल रही है काली माँ की तरफ़ से, ठीक है? स्पेशली उन लोगों के लिए है ये, जो जिनकी तरफ़ बहुत ज़्यादा नेगेटिव एनर्जी भेजी जाती है, ठीक है? आपकी तरफ़ जो एनिमीज़ जो हैं वो बहुत ज़्यादा आपके आपकी ग्रोथ को देखकर वो जेलस फील करते हैं। उनकी तरफ़ उस उस नेगेटिव एनर्जी से आपको प्रोटेक्ट करने के लिए प्रोटेक्शन आपको दी जा रही है काली माँ की तरफ़ से और आपको मिल भी रही है ऑलरेडी। और यहाँ पर काली माँ ये भी देख रही हैं कि जो लोग कॉन्टीन्यूसली रुक नहीं रहे हैं आ, ऐसे कर्मा करने से इस तरह की एनर्जी आपकी तरफ़ भेजने में तो वो उन उनको उनका कर्मा दिखाने वाली हैं। ठीक है उनका कर्मा का रिज़ल्ट मिलने वाला है। ठीक है ताकि वो स्टॉप करें ताकि वो अपनी लाइफ पर फोकस करने करें। क्योंकि वो यहाँ पर मुझे लग रहा है कि कुछ लोग जो हैं वो स्टॉप ही नहीं कर रहे हैं, वो रुक ही नहीं रहे हैं। तो काली माँ कहीं ना कहीं उनको रोकने के लिए कुछ सख्त कदम उठाने वाली है। कि वो कॉन्टीन्यूसली आपकी एनर्जी फ़ील्ड में इस तरह की नेगेटिव एनर्जी को थ्रो कर रहे हैं, जिस वजह से आप जो करना चाह रहे हो वो कर नहीं पा रहे हो। आप जो आगे बढ़ना चाह रहे हो, जो प्रोग्रेस देखना चाह रहे हो, जो स्टेबिलिटी को चाह रहे हो, वो नहीं देख पा रहे हो। वो इसी वजह से क्योंकि उनकी तरफ़ से कॉन्टीन्यूसली जो है नेगेटिव एनर्जी थ्रो की जा रही है। लेकिन यहाँ पर काली माँ इस बात का वो करने वाली है। ठीक है? काली माँ यहाँ पर आपको आ, किसी तरह का आ, आपको बताने वाली है कि आपने आपकी सोल कितनी प्योर है और आप यहाँ पर क्या करने आए हो। तो रिसेंटली या इस आने वाले समय में आपको कुछ वीडियोस आपके सामने आ सकती हैं जिसमें आपको बताया जाए कि आप क्या करने आए हो इस दुनिया में। ठीक है, आपने किस लिए बर्थ लिया है, आपका लाइफ पर्पस क्या है, आपका सोल पर्पस क्या है। तो इस तरह की कुछ आपको वीडियोस, आपकी जानकारी, किसी भी तरह की इंफॉर्मेशन आपके सामने आ सकती है।
जिससे आपको पता लगेगा। तो ये काली माँ की तरफ़ से ही आपको इन्फॉर्मेशन और ये मैसेजेस आप तक पहुंचाए जा रहे हैं, ताकि आपको पता हो, ताकि आप जो लोग कर रहे हैं या किसी तरह के ड्रामा में आपको इन्वॉल्व करना चाहते हैं, वहाँ से आपका ध्यान हटकर आप अपने लाइफ पर्पस के लिए काम कर सकें, उसके ऊपर बढ़ सकें, उसके लिए you know अगर कुछ सीखना है आपको, अपने ऊपर और काम करना है या स्पिरिचुअली अपने आप को ग्रो करना है, उस तरफ़ आपका ध्यान जा सके और उस तरफ़ आप ध्यान दे सकें, ठीक है? तो ये अर्जेंट मैसेज है कि आपकी इंट्यूशन आपको या आपके यूनिवर्स आप तक कौन से मैसेज पहुँचा रहे हैं, उस पर ध्यान देना आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ताकि आप अपने बारे में और जान सको, अपने लाइफ पर्पस के बारे में जान सको, ठीक है, और उसके ऊपर काम कर सको। यहाँ पर शायद किसी को बहुत ज़्यादा डर लगता है किसी तरह की नेगेटिव एनर्जी से, या फिर आ, कुछ इस तरह के सपने आते हैं, कुछ इस तरह का दिखाई देता है, कुछ इस तरह की भी एनर्जी है यहाँ पर। तो आ, काली माँ जैसे प्यार से किसी को बोल रही हैं कि मेरे बच्चे आप क्यों डर रहे हो यहाँ पर। बड़ा प्यारा सा, बड़ा क्यूट सा एक मदर की तरफ से अपने बच्चे के लिए मैसेज है यहाँ पर। तो आप बता सकते हो कि किसके लिए है ये मैसेज, बड़े प्यार से वो बोल रही हैं, तो इसमें डरने की क्या बात है, मैं अराउंड हूँ, आपके पास हूँ, मैं आपके साथ हूँ। और कुछ देर से अगर आप काली माँ के मंदिर में नहीं गए हैं तो उनकी ब्लेसिंग्स के लिए, ठीक है, उनसे जुड़ने के लिए आपको मंदिर जाने की ज़रूरत है। यहाँ पर ये भी मैसेज है, अर्जेंट मैसेज है यहाँ पर। किसी को यहाँ पर एक नेगेटिव साइकिल से बाहर निकाला जा रहा है। तो किसी ने बहुत लंबी किसी चीज़ का इंतज़ार किया है और फाइनली उसको किसी नेगेटिव साइकिल में से, टॉक्सिक साइकिल में से बाहर निकाला जा रहा है। तो यहाँ पे काली माँ का, काली माँ का मैसेज है, ठीक है, कि रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस क्रिएट नहीं करनी है आपको, वापस से नहीं दौड़ना है और इतना ज़्यादा वो नहीं करना है आपको, डिवाइन आपके साथ काम कर रही है, आपके लिए काम कर रहे हैं तो आपको इस चीज़ को समझना होगा कि आपकी कितनी सेल्फ वर्थ है और आप क्या करने आए हो। कई बार क्या होता है कि हम लोग अटैचमेंट में इतना फंसे होते हैं कि जब हम लोगों को किसी भी इस तरह के साइकिल से निकाला जाता है तो हम लोग बहुत ज़्यादा उसमें रेजिस्टेंस में आ जाते हैं कि हाय मैं कैसे रहूँगी या रहूँगा अकेला, क्या करूँगा, कैसे होगा। तो इस तरह की आप उसमें you know victim वाली उसमें लो वाइब्रेशन में नहीं जा सकते हो। काली माँ आपके साथ हैं और वो आपको ये मैसेज भी दे रही हैं कि आप स्ट्रांग इनफ हो और ये आपके फ़ायदे के लिए ही कुछ साइकिल्स जो हैं, नेगेटिव पैटर्न्स जो हैं, कुछ टॉक्सिक रिलेशनशिप जो हैं आपके फ़ायदे के लिए ही ख़त्म किए जा रहे हैं या आपसे दूर किए जा रहे हैं। ख़त्म नहीं तो एटलीस्ट अगर आपको एक्सक्यूज़ मी, तो अगर आप ये देख पा रहे हो कि आपकी एनर्जी और उनकी एनर्जी में डिफरेंस आ गया है और आ, अब आप लोग ज़्यादा इंटरेक्ट नहीं करते हो किसी तरह के भी इस तरह के नेगेटिव ग्रुप के साथ, उसका रीज़न यही है। ठीक है, तो ये यहाँ पर मैसेज है आपके लिए कि जो हो रहा है उसको होने दीजिए, जो आपके भले के लिए ही है, क्योंकि वो काली माँ आपकी लाइफ में कर रही हैं। यहाँ पर बड़ा प्यारा सा एक और मैसेज है कि कोई यहाँ पर कह रहा है, ये मन ही मन में सोचता है, अगर किसी ने नहीं भी बोला ना तो मन ही मन किसी को काली माँ के स्वरूप से डर लगता है। किसी तरह की फ़ोटो दिखाई होती हैं या मेरे कार्ड्स में भी है, मेरे ऑरेकल डेक में, तो इस तरह के स्वरूप से डर लगता है। तो आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है ना। जो जो टॉक्सिक लोग होते हैं उनको जो उनको डरने की ज़रूरत है, आ, उनके लिए ये रूप धारण करती हैं काली माँ। अदरवाइज़ सबके लिए वो एक हमारी मदर की तरह ही मदर है, एक माँ है जो अपने बच्चों की रक्षा करती है, उनको प्रोटेक्ट करती है, उनको दूर रखने की कोशिश करती है ऐसी नेगेटिव एनर्जीज से। ठीक है, तो वो सेम ही जो एक मदर काम करती है अपने बच्चे के लिए, तो सेम ही काली माँ भी हमारे लिए इसी तरह से प्रोटेक्शन हम लोगों को देती हैं, सेफ रखती हैं। और आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, ये उनको डरने की ज़रूरत है जो आ, जो नेगेटिव काम करते हैं। ठीक है, तो आपको डरने की ज़रूरत नहीं है यहाँ पर। तो ये प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताना ये किसके लिए मैसेज था, तो it's okay, अगर आप बताना चाहें तो आप बता सकते हो।
किसी तरह की एनलाइटनमेंट की भी एनर्जी है यहाँ पर। आ, तो मैं आपको बताना चाहूँगी यहाँ पर आ, कोई अपना बहुमूल्य टाइम वेस्ट कर रहा है बेकार की वीडियोस को वॉच करके, बेकार के कंटेंट्स को एब्जॉर्ब करके। तो यहाँ से यहाँ पर अर्जेंट मैसेज है काली माँ का कि आपको आध्यात्मिक सफ़र पर हो, आप स्पिरिचुअल जर्नी पर हो, आपको अपना समय बहुत अच्छे रूप में उसको बिताना है, ठीक है, यूज़ करना है समय को, चाहे आप बुक्स को रीड करो, स्पिरिचुअल बुक्स को, स्पिरिचुअल वीडियोस को वॉच करो, अपनी नॉलेज को बढ़ाइए। तो अपने समय को अच्छे से यूटिलाइज़ कीजिए अपने आप की नॉलेज को बढ़ाने के लिए, अपने स्किल्स को इम्प्रूव करने के लिए, कुछ सीखने के लिए, कुछ सिखाने के लिए, किसी की हेल्प करने के लिए, किसी को गाइड करने के लिए, ठीक है। आ, कुछ भी ऐसा जो आपकी स्पिरिचुअल ग्रोथ में आपको हेल्प करे। तो यहाँ पर किसी के लिए अर्जेंट मैसेज है कि कोई इधर उधर के उसमें बातों में या मीडिया पर कोई टाइम वेस्ट करता है, तो यहाँ पर अर्जेंट मैसेज है उसके लिए काली माँ की तरफ से। अपनी बेहतरी के लिए, अपनी वेलनेस के लिए, चाहे वो आपके अपनी माइंड बॉडी सोल के लिए कुछ आपको करना हो एक्स्ट्रा, ठीक है, एक्सरसाइज करनी है, योगा करना है, कुछ सीखिए, क्रिएटिविटी में पार्टिसिपेट कीजिए, तो जो आपके लिए हेल्पफुल हो वो करने की कोशिश कीजिए। तो यहाँ पर ये किसी के लिए मैसेज हो सकता है। और देख लेते हैं क्या है अर्जेंट मैसेज। यहाँ पर कोई ज़ोर शोर से किसी एक पर्टिकुलर चीज़ के लिए मैनिफेस्ट कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर काली माँ का अर्जेंट मैसेज ये है आपके लिए कि जो भी आप मैनिफेस्ट कर रहे हो उसके लिए आपका विश्वास करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि ये मैनिफेस्ट हो जाएगा आपके लिए। तो आपका विश्वास ही उसको जो है आपके ड्रीम को पूरा करेगा, आपकी मैनिफेस्टेशन को पूरा करने में हेल्प करेगा। तो ये इनर विश्वास सिर्फ इसलिए नहीं कि आपने कोई वीडियो वॉच कर ली कि चलो मैनिफेस्ट करते हैं, या किसी ने बोल दिया चलो मैनिफेस्ट करते हैं। जो भी आप मैनिफेस्ट करने की कोशिश कर रहे हैं, पहले उसके लिए अपना नज़रिए को बदलिए कि हाँ ये मैनिफेस्ट हो जाएगा, जो भी मैं कर रही हूँ या कर रहा हूँ ये डेफिनेटली पूरा होने वाला है, क्योंकि डिवाइन इसमें मेरी हेल्प कर रहे हैं। तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी, सबसे इम्पॉर्टेंट जो है फेथ, बिलीव करना। और ये मैसेज कल भी था, मुझे ये भी याद आया चैनल मैसेजेस में, बिलीव और बिलीव इन योरसेल्फ <laughs> दोनों ही मैसेज कल निकले हुए थे जो मैंने सेवेंटी टू आवर्स की रीडिंग की थी, वो रीडिंग भी आप देख सकते हो। तो यहाँ पर वही कि आपका बिलीव करना और फिर मैनिफेस्टेशन टेक्निक का यूज़ करना ही आपके सपनों को पूरा करेगा, ना कि आप दस मिनट, पंद्रह मिनट, आधा घंटा मैनिफेस्टेशन के लिए लगा रहे हो लेकिन बिलीव नहीं कर रहे हो, उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा। इवन आप कुछ भी करते हो जो भी मैनिफेस्टेशन उसके लिए, ठीक है, तो यहाँ पे वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आपके लिए। यहाँ पर किसी को अपने कर्मास को चेक करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है, ताकि आप और ज़्यादा कर्मास को क्रिएट ना करें जिसका रिज़ल्ट आपको वो करना पड़े, देख झेलना पड़े। अगर पहले से ही आपने बहुत सारे पैटर्न्स और बहुत सारे साइकिल्स को वो झेला है, कार्मिक साइकिल्स को, कि आप क्या बोल रहे हो, आप क्या सुन रहे हो, आप क्या सोच रहे हो, आप क्या काम कर रहे हो, इन सब इन सब चीज़ों को आपको बहुत ज़्यादा मापने तोलने की यहाँ पर ज़रूरत है, ठीक है। अपनी स, अपनी ताकि आप अपनी विजडम को यूज़ कर सकें, अपनी इंटेलिजेंस को, अपनी जो भी विजडम आपने गेन की है उसको यूज़ कर सकें, समझ सकें, समझदारी को यूज़ कर सकें, और ताकि आपको जहाँ पर अपने आप को रोकने की ज़रूरत है कुछ ऐसा करने या बोलने से, ताकि आप अपने आप को रोक सकें। तो इतना सेंसेस पे भी आपका कंट्रोल होना चाहिए अगर आप स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस करते हो, मेडिटेशन करते हो, कि आप बोलने से पहले, कुछ करने से पहले सोचें समझें उसको, और अगर वो ज़रूरत नहीं है उस चीज़ की तो आप ना करें, ठीक है। तो ये है मैसेज यहाँ पर आपके लिए।
यहाँ पर अगेन वो मैसेज है कि आपको भूल कर भी भूलना नहीं है कि आप कौन हो, ठीक है, क्या करने आए हो धरती पर, ताकि आप अपने आप को उस हाई वाइब्रेशन की एनर्जी में रख सकें, उस हाई थॉट्स में रख सकें, उस पॉजिटिव उसमें रख सकें, अपने आप को डिफ्रेंशिएट कर सकें कि अगर आप अपने ऊपर काम करते हो, अगर आप इनर वर्क करते हो या सिंपल स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस में इन्वॉल्व रहते हो, तो वो किस लिए रहते हो, क्यों करते हो आप, किस तरह की चेंज लेकर आना चाहते हो, और अगर वो चेंज आ रही है क्या आप उसका भरपूर फ़ायदा उठा रहे हो, ठीक है, क्या आप अडॉप्ट कर पा रहे हो उस चेंज को, समझदारी को, उस विजडम को। तो यहाँ पर ये मैसेज है आपके लिए। यहाँ पर अगेन किसी के लिए मैसेज आ रहा है जो बहुत देर से शायद काली माँ के मंदिर में नहीं गया है, उसके लिए स्पेशल काली माँ यहाँ पर मैसेज दे रही हैं, उनको मंदिर बुला बुला रही हैं। तो अगर आपके आसपास कोई मंदिर है काली माँ का, ठीक है, या फिर काली माँ होती हैं दूसरे मंदिर में, दूसरे मंदिर में भी होती हैं, वो ज़रूरी नहीं है कि स्पेशल कोई काली माँ का मंदिर आपके आसपास हो, दूर होते हैं, ठीक है, ये मैं मानती हूँ कई बार। हाँ, हो सकता है कि आप लकी इनफ हो कि आपके <laughs> आपके ही शहर में है तो काली माँ का स्पेशल मंदिर, तो जैसे जैसे आप कर सकें, ठीक है। यहाँ पर ये मैसेज आ रहा है, कहीं ना कहीं वो फूल सा बन गया था एक यहाँ पर रोज़। तो अगर अगर आपको फ्लावर्स पसंद हैं और फ्लावर्स देखने से आप बड़ा लाइट बहुत अच्छा फील करते हो, आपका मूड बहुत ज़्यादा प्लेजेंट हो जाता है, ठीक है, और बहुत अच्छा फीलिंग आती है आपको देखने से, तो आप नेचुरल या आर्टिफिशियल फ्लावर्स अपने आसपास रख सकते हो, अपने रूम में या जहाँ पर भी आप समय ज़्यादा बिताते हो, ऑफिस में, ऑफिस के टेबल पर, जिससे आप एक अच्छा मूड, आप अच्छे मूड में जा सकें, ठीक है, अच्छा फील कर सकें, ठीक है, तो ये आप कर सकते हो। यहाँ पर किसी के लिए, पेरेंट्स के लिए मैसेज है कि आपको अपने बच्चों से कनेक्ट करना डीप लेवल पर, उनके साथ बात करनी, उनके साथ बैठना यहाँ पर ज़रूरी है, उनके साथ कनेक्ट करना ज़रूरी है यहाँ पर, उनको समझना, उनकी लाइक्स डिसलाइक्स को समझना, डीप लेवल पर बात करनी, ना कि सरफेस लेवल पर कि हाँ बस पूछ लिया कि पढ़ाई कैसे चल रही है या जो भी है, ठीक है, <laughs> स्कूल कैसे चल रहा है, पढ़ाई कैसे चल रही है। यहाँ पर किसी तरह की डेप्थ वाली उसके साथ पूछना, जब आप पूछते हो तभी आपको आंसर मिलता है। जब आप नहीं करते हो इंटरेक्ट तो वो डीप लेवल जो सोल लेवल पर इंटरेक्शन होती है या सोल लेवल का जो कनेक्शन है वो नहीं बन पाता है। तो यहाँ पर ये किसी पेरेंट के लिए है यहाँ पर। अगर आपके बच्चे हैं तो आपको ये करने की ज़रूरत है। यहाँ पर काली माँ मैसेज दे रहे हैं, किसी को पूछ रहे हैं कि और कितना और कितना टॉलरेट करोगे आप। किसी सिचुएशन को लेकर बहुत ज़्यादा एग्जॉस्ट, बहुत ज़्यादा एक्सक्यूज़ मी डिसअपॉइंटेड हो चुके हो, फिर भी आप उसके लिए एक्शन नहीं ले रहे हो, फिर भी आप उससे बाहर नहीं निकलना चाह रहे हो, कंफर्ट जोन में हो, कुछ तो है ऐसा यहाँ पर जो आपको पता है कि यहाँ पर इस इस हिस्से में बदलाव की ज़रूरत है, लेकिन कहीं ना कहीं आप अवॉइड करके प्रोक्रेस्टिनेट कर रहे हो, कंफर्ट जोन में हो, आप अवॉइड करते हो उसके बारे में सोचना, ठीक है, कुछ और बातों में लगे रहते हो। तो यहाँ पर आपको उसके लिए एक्शन लेने के लिए बोला जा रहा है। बेसिकली ध्यान दीजिए लाइफ के उस हिस्से में जो जो जहाँ पर चेंज बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जो चीज़ आपको बहुत ज़्यादा आपको पता भी है। यहाँ पर मुझे लगता है कि आप बहुत ज़्यादा इंट्यूटिव हो, आपको ये पता भी है, ना कि सिर्फ ये आ, मैं आपको बोल रही हूँ, कुछ लोगों को या सबको ही, जिसकी भी सिचुएशन के बारे में बात कर रही हूँ, जिसकी भी लाइफ के बारे में बात कर रही हूँ, उसको ये पता भी है कि ये कौन सी सिचुएशन है। तो आपको उसके लिए, उसके बदलाव के लिए इनिशिएटिव लेने की ज़रूरत है, चेंज लाने की ज़रूरत है। तो ये अपने आप को कमिट कीजिए, कमिट कीजिए कि हाँ ये मेरी ही रिस्पॉन्सिबिलिटी है। अगर मैं उस चीज़ को, उस लाइफ के उस हिस्से में फ्रस्ट्रेटेड हूँ, डिसअपॉइंटेड हूँ, बहुत ज़्यादा थक चुकी हूँ या थक चुका हूँ, तो वो फिर कौन लेके आएगा बदलाव, ठीक है। तो उसका इनिशिएटिव, उसका बदलाव लाने की आप ही की रिस्पॉन्सिबिलिटी है यहाँ पर, तो वो आपको लाने की ज़रूरत है। यहाँ यहाँ पर गाइडेंस देख लेते हैं काली माँ की तरफ से, ठीक है।
यहाँ पर ये गाइडेंस जो भी मैसेजेस हैं काली माँ बोल रहे हैं कि आप ही के फ़ायदे के लिए भेजी गई है। आपको जो भी यहाँ पे मैसेजेस दिए गए हैं आप ही की लाइफ को ट्रांसफॉर्म करने के लिए आप तक पहुँचाए जा रहे हैं, क्योंकि काली माँ आपसे बहुत प्यार करती हैं, ठीक है, एक माँ की तरह केयर करती हैं आपको, और वो चाहती हैं कि आपकी लाइफ में बदलाव हो, आप चेंज करें, आप स्ट्रांग इनफ हो, स्ट्रांग इनफ हो कि इन बदलावों को लेकर आ सकें जो जहाँ पर भी आपको इन चेंजेस की ज़रूरत है। बस आपको यहाँ पे मोटिवेट इनफ होना है, डिटर्मिन्ड इनफ होना है कि आप इतने ज़्यादा डिटर्मिन्ड हो जाएं कि आप अपने आप को रोक ना सकें या कोई भी आपको रोक ना सके उन चेंजेस को लाने के लिए। यहाँ पे और गाइडेंस देख लेते हैं आपके लिए। अगेन ये शायद मैसेज पहले भी था रीडिंग के दौरान भी, जो चीज़ें फुल सर्कल में आ रही हैं, कंप्लीट होने जा रही हैं, उनको आने दीजिए, ठीक है, let it be, जो भी हो रहा है फ्लो में रहिए, उनको होने दीजिए जो भी हो रहा है, ठीक है, रेजिस्टेंस को क्रिएट मत कीजिए। ये मत बोलिए हाय मैं तैयार नहीं हूँ, अभी थोड़े दिन और रुक जाते हैं, अगले महीने तक रुक जाते हैं, अगले साल तक रुक जाते हैं, तो इस तरह के वो एक्सक्यूज़ और वो मत दीजिए, ठीक है। आप ऑलरेडी रेडी हो, ये सिर्फ आपका थोड़ा सा डर है, ठीक है, इनसिक्योरिटी हो सकती है, लेकिन आप जब आप जब उस एक्शन में आ जाओगे, जब आप उस प्रोसेस में आ जाओगे तो आप अच्छा फील करोगे, आप बेटर फील करोगे। तो ये बिगिनिंग का थोड़ा सा जो इनिशिएटिव लेने का हिस्सा होता है, शायद उस समय के लिए ही आप ऐसा फील कर रहे हो। यहाँ पर अगर आप ऐसा फील कर रहे थे कि कोई डिवाइन की तरफ से आपको हेल्प नहीं आ रही है, या क्या आपको एक्चुअल में हेल्प करते भी हैं डिवाइन, या आपके बारे में सोचते भी हैं या नहीं सोचते हैं, या काली माँ आपके बारे में केयर करती हैं या नहीं करती हैं, तो यहाँ पर जो भी रोका हुआ था आपकी लाइफ में वो एक प्रोटेक्शन की वजह से रोका हुआ था कि प्रोटेक्शन, आपको प्रोटेक्ट किया जा रहा था, ठीक है। जो भी आपके काम नहीं बन रहे थे वो इसलिए आ, क्योंकि आपको प्रोटेक्शन दी जा रही थी यहाँ पर।
तो उसका मतलब ये नहीं है कि डिवाइन आपकी केयर नहीं करते हैं, आपको प्यार नहीं करते हैं, ठीक है? तो ये अगर आपकी उसमें थॉट है ना ये तो उसको निकाल दीजिए। तो ये रीडिंग वैसे भी सुनने के बाद अगर काफ़ी सारे मैसेजेस आपके साथ रेजोनेट होते हैं तो इसलिए होते हैं क्योंकि आपको पता है कि आपका कनेक्शन है, डिवाइन कनेक्शन है आपका, आप डिवाइन के उसमें आते हो, ठीक है, वो केयर करते हैं आपकी, काली माँ आपको प्यार करती हैं, ठीक है। तो ये आपके साथ अगर मैसेजेस रेजोनेट करते हैं तो इस तरह के थॉट को नहीं लेके आना कि आप अकेले हो या आपको हेल्प नहीं दी जाती है, ठीक है। समय आने पर, डिवाइन टाइमिंग आने पर सब कुछ हो जाएगा। तो ये थी sandreading. अभी हम लोग निकालते हैं काली माँ के ऑरिकल कार्ड्स। तो यहाँ पर निकाल लेते हैं काली माँ के डेक से कुछ कार्ड्स फाइनल मैसेजेस के लिए। एक कार्ड निकल आया है, एक और कार्ड निकाल लेते हैं। ये भी कार्ड आना चाह रहा था, तो ब्यूटीफुल। देख लेते हैं यहाँ पर मैसेजेस आप लोगों के लिए। तो सबसे पहले किसी भी सिचुएशन से, किसी भी पर्सन से, किसी भी चैलेंज से आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। आप में बहुत ज़्यादा हिम्मत है जो आप फेस कर सकते हो। किसी भी तरह की रियलिटी, किसी भी तरह की चैलेंज को आपको आप फेस कर सकते हो। इसमें आप, आप बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो चुके हो और आ, कोई भी सिचुएशन या कोई भी ऐसी वो आपको हिला नहीं सकती। आप इतने ज़्यादा स्ट्रांग स्टेबल बन चुके हो। आपके काम की वजह से हो सकता है, आपकी स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस की वजह से, या काली माँ आपके साथ है, इस वजह से भी ये यहाँ पर यहाँ पर काफ़ी सारे आ, सबके लिए नहीं होंगे ये मैसेजेस, काफ़ी पावरफुल मैसेजेस यहाँ पर निकल के आए हैं। तो यहाँ पर काफ़ी सारे लोगों की ओपिनियंस के विरुद्ध आपको यहाँ पे खड़ा होना होना पड़ सकता है, अपने आप के लिए स्टैंड लेना पड़ सकता है। तो अगेन रियलिटी को फेस कीजिए, चैलेंज को फेस कीजिए, जहाँ पर भी आपको स्टैंड लेने की ज़रूरत है। सपोज़ आप, आप अपनी मर्जी से मैरिज करवाना चाहते हो या अपनी मर्जी से कोई काम स्टार्ट करना चाहते हो, ठीक है, लेकिन लोग जो हैं अब वो करने नहीं दे रहे हैं, तो यहाँ पर आप इस, इस, इस सिचुएशन को हैंडल कर सकते हो।
बहुत अच्छे से आप हैंडल कर सकते हो, बहुत अच्छे से आप अपने लिए स्टैंड ले सकते हो, क्योंकि यहाँ पर आपको इतनी ताकत है आप में, इतनी स्ट्रेंथ है आप में। यहाँ पर आपको अकेले नहीं समझना, एक तो अपने आप को जो भी आपको करना है उसमें अपने आप को किसी तरह के स्टॉर्म की भी यहाँ पर टावर मूवमेंट की भी मुझे यहाँ पर वो लग रही है। आपको किसी उसके लिए डरना नहीं है क्योंकि काली माँ आपके साथ है। तो हिम्मत रखनी है और ये विश्वास रखना है कि काली माँ की जो शक्ति है लड़ने की, फाइट बैक करने की, अपने लिए स्टैंड लेने की, वो आपके साथ है और आप ये यहाँ पर कर भी पाओगे, अपने आप के लिए स्टैंड भी ले पाओगे। और जो भी आप करना चाह रहे हो, चाहे वो कोई भी आपके विरुद्ध खड़ा हो जाए या बहुत सारे लोग आपके साथ आपके विरुद्ध हो जाएं, लेकिन आप वो कर पाओगे। फाइनली वो आप अपने लिए मैनिफेस्ट कर पाओगे, अपने लिए वो स्टैंड ले पाओगे, अपने लिए एक्शन ले पाओगे यहाँ पर। और यहाँ पर किसी तरह के ट्रुथ और क्लियर कम्युनिकेशन की भी मुझे यहाँ पर एनर्जी लग रही है और आप किसी तरह की एनर्जी को रिलीज़ भी कर रहे हो, तो ये कट भी कर रहे हो आप अपनी इस बिग स्वॉर्ड से। आ, किसी भी तरह की एनर्जी जो आपको आगे बढ़ने के लिए रोक रही है, आ, किसी तरह के ब्लॉकेजेस या खुद की आपकी नेगेटिव बिलीफ सिस्टम हो सकता है, उसको आप कट करके रिलीज़ कर रहे हो यहाँ पर, ठीक है। तो ये थे आप लोगों के लिए काली माँ के special messages, urgent messages. Thank you, thank you, thank you so much for watching. Please like कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को ऐसी और अमेजिंग वीडियोस के लिए। Thank you, thank you, thank you so much. और आप पर्सनल sandreading दो तरह के सेशन लेने के लिए, लाइव साइकिक लाइफ कोचिंग के लिए आप मेरी टीम को कांटेक्ट कर सकते हो और अपनी अपॉइंटमेंट बुक करवा सकते हो। Again thank you, thank you, thank you so much for watching and bye for now.